आज हम इस वीडियो में Exercise7.5 से 7, 13, 15, 18, 90 और 23 ये 6 क्वेश्चन स्टडी करेंगे और ये 6 क्वेश्चन एक ही टाइप के हैं। तो इसके पहले वाले वीडियो में मैंने आपको ये बताया 7.5 जो था वो 6 टाइप के क्वेश्चन में डिवाइड किया गया है, तो उस वीडियो में फर्स्ट और सेकंड टाइप में बता चुका हूँ। इसमें आइए थर्ड टाइप स्टडी करते हैं। तो वैसे इसमें 6 क्वेश्चन एक जैसे थे, लेकिन ये 4 क्वेश्चन 7, 13, 15 और 23 ये बिल्कुल कॉपी टू कॉपी एक जैसे हैं। तो इन चारों में से एक क्वेश्चन बताऊंगा और 18, 19 थोड़ा सा उससे अलग है। और ये 18, 19 अगर आता है तो 5 मार्क्स का ही 100% आएगा, बाकी हो सकता है कभी 3 मार्क्स का भी आ जाए। वैसे ये सारे 5 5 मार्क्स के हैं। तो इसमें से 3 क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं, इन चारों में से कोई एक पहले। तो आइए पहले सेवन, सेवन डिस्कस करते हैं आपसे। मैंने क्वेश्चन लिख दिया x upon x square plus one into x minus one, ये क्वेश्चन है आपका। तो पहले मुझे पार्शियल फ्रैक्शन में इसको तोड़ना है और बताया भी है, क्वेश्चन देखकर ही पहचान जाओ कि ये पार्शियल फ्रैक्शन अप्लाई होगा। कैसे? जब डिनोमिनेटर में एक से ज़्यादा मल्टीपल फैक्टर दिखें तब समझ जाओ कि वहाँ पार्शियल फ्रैक्शन पहले अप्लाई करके सेपरेट करना है। तो देखो दो फैक्टर थे तो मैंने दो फ्रैक्शन बनाना ये दिमाग में आ गया। अब इन दोनों में से किसी एक को पहले लिख दो। अगर आपने पहले एक्स स्क्वायर प्लस वन को लिखा, क्योंकि याद रहे अगर ये एक्स स्क्वायर माइनस वन होता तब आप माइनस वन प्लस वन लिख सकते थे, बट यहाँ प्लस है इसलिए इसको फैक्टर नहीं कर सकते। अब जो दूसरा वाला बचा है उसको लिख दो। अब जो इसमें अगर देखा जाए तो उसकी डिग्री कितनी है? 2। तो यहाँ दो कांस्टेंट आपको लिखना पड़ेगा, एक ए और एक बी। बट एक चीज़ ध्यान रहे, एक कांस्टेंट एक्स पावर 0 का होना चाहिए, मतलब वहाँ केवल वही कांस्टेंट रहेगा, और दूसरा एक्स का होना चाहिए। मतलब यहाँ ऊपर क्या लिखोगे, या लिख सकते हो आप ए एक्स प्लस बी, यानी ए वाला कांस्टेंट एक्स का हो गया और बी हो गया एक्स पावर 0 का। या इसको लिख सकते हो ए प्लस बी एक्स, यानी जैसे यहाँ जब 2 पावर का होगा तो दो कांस्टेंट लिखेंगे, लेकिन वो कांस्टेंट एक्स की पावर के असेंडिंग ऑर्डर में रहेंगे। तो चलो आप ए एक्स प्लस बी भी लिख दें। अब आप कोई बच्चा अगर ए प्लस बी एक्स लिख रहा है तो भी वो सही है, वो गलत नहीं है। तो ये समझ में आ गया। अगर यही इसे एग्जाम्पल मान ले रहे हैं कि अगर यहाँ एक्स क्यूब मान लो कुछ ऐसे आता, x cube plus two x plus one कुछ ऐसे आता, यानी यहाँ क्यूब आ जाता, तब ऊपर कितने कांस्टेंट लिखते? 3। कौन कौन से? ए बी और सी। एक होता एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट, दूसरा एक्स का और तीसरा एक्स पावर 0 का। अब उम्मीद करते हैं ये जैसे मैंने लिखा है ये आपने समझ लिया। यही दूसरा टाइप का था और ये तो लीनियर है, तो यहाँ कोई एक, एक ही कांस्टेंट लिखो सी।
जब दो था तब दो कांस्टेंट लिखा जाता है और इस मेथड के अकॉर्डिंग लिखा जाता है। अब आ जाओ इसका एलसीएम लो, तो एलसीएम तो भाई जो यहाँ आ रहा है वही आएगा, तो जब इसका डिनोमिनेटर इसका डिनोमिनेटर सेम आएगा तो वो कैंसिल कर दिया, सिर्फ न्यूमरेटर को लिखने जा रहा हूँ। यहाँ आ गया a x plus b into x minus one and plus इससे मल्टीप्लाई करोगे तो आ जाएगा c x square plus one. अब यहाँ सबसे इंपॉर्टेंट है ए बी सी की वैल्यू निकालना। तो जब ऐसी चीज़ें आए तो आप क्या पुट करो, याद रहे ये आसान पड़ता है पुट करने वाला, इसीलिए मैं ये मेथड बता रहा हूँ आपको। अब पहले वो चीज़ लो जिसमें एक ही कांस्टेंट था सी, यानी सी की वैल्यू पहले निकालनी। तो जो भाई इसको अगर हम जीरो कर दें तो हमारा सी आसान हो जाएगा निकालना। तो ये इनटू में था, एक्स की वैल्यू अगर मैंने वन रख दी तो ये पूरा जीरो हो जाएगा, नहीं हो जाएगा, सी की वैल्यू आसानी से निकल आएगी। तो मैंने पहले x इक्वल वन रख दिया, तो वन जैसे ही रखेंगे वन और ये पूरा जीरो, क्योंकि ये जीरो हुआ तो जीरो इंटू पूरा जीरो हो जाता है, और यहाँ वन का स्क्वायर वन प्लस वन यानी ये टू आ जाएगा, तो c into two it means c की वैल्यू हो गई वन बाई टू। अब सी की वैल्यू निकल गई। अब दूसरा क्या करने जा रहा है, देखो इसमें दो कांस्टेंट थे, एक ए था एक बी था। तो ए के साथ क्या है एक्स, तो अगर मैंने एक्स को जीरो मान लिया तो ये पूरा जीरो हो जाएगा ये वाला कांस्टेंट। तो आ जाओ फिर दूसरा, कैसे कैसे मैं रख रहा हूँ वैल्यू फाइंड आउट करने के लिए वो आप समझ लीजिए। अब x की वैल्यू मैंने ज़ीरो रखी तो इधर तो पूरा जीरो आ जाएगा और ये भी पूरा आपका जीरो हो जाएगा, सिर्फ b बचेगा इसमें, और यहाँ जीरो हो जाएगा तो ये केवल माइनस वन बचेगा, और यहाँ जीरो हो गया तो केवल c बचेगा। अब c की वैल्यू आपको पता थी, यानी ये जो आया ये आ गया minus b, zero equal to minus b plus c, और c की वैल्यू आपकी थी वन बाई टू। तो जब इसको उधर भेजोगे, b को उधर भेजोगे तो b की वैल्यू क्या आ गई, सिर्फ वन बाई टू आ गई। अब आइए मुझे क्या निकालना है, c निकल गया, b निकल गया, अब a निकालना है। तो x इक्वल वन और जीरो के अलावा आप कोई भी वैल्यू इसमें रख दो, कोई भी वैल्यू। तो आ जाओ आसान वाली वैल्यू रखते हैं, x इक्वल मैंने टू रख दिया, अपने मन से मैंने कहा वन और ज़ीरो के अलावा जब एक ही कांस्टेंट बचा है तो उन दोनों के अलावा कोई भी वैल्यू रख दोगे निकल जाएगा। तो x की वैल्यू जब मैंने टू रखी तो ये हो गया टू is equal to, to रखा है यहाँ तो टू ए प्लस बी आ गया, टू ए प्लस बी, और यहाँ x की वैल्यू टू है तो टू माइनस वन सिर्फ वन आ जाएगा, एंड प्लस टू रखा है तो टू टू जा फोर और वन फाइव सी आ गया।
अब वैल्यू रखते जाओ, तुम्हें सी और बी की वैल्यू पता है, तो two is equal to two A, B की वैल्यू थी वन बाई टू और सी की वैल्यू थी वन बाई टू, तो ये हो जाएगा five by two. Five by two और वन बाई टू एड करोगे तो क्या आ जाएगा भाई, डिनोमिनेटर दोनों का सेम है तो five one six by two it means three आ जाएगा। तो यहाँ से two A is equal to three उधर ले जाओगे तो two minus three it means two A is equal to minus one, so A is equal to क्या आ गया आपका माइनस वन बाई टू, ये आ गया। अब ए बी सी सबकी वैल्यू निकल चुकी है, तो अब देखो इंटीग्रेशन इसके लिए क्या लिखोगे सेवन वाले क्वेश्चन के लिए। Integration of x upon x square plus one into x minus one d x is equal to, A की वैल्यू आपकी कितनी आई थी one minus one by two, B की वैल्यू कितनी आई थी वन बाई टू, तो बी की वैल्यू मैं पहले लिख दे रहा हूँ वन बाई टू लिख दिया, और ए की वैल्यू क्या थी, चलो ए की ही वैल्यू पहले लिख दो कोई दिक्कत नहीं, minus one by two x, और बी की वैल्यू थी one by two upon x square plus one d x plus C की वैल्यू क्या थी वन बाई टू, तो वन बाई टू बाहर कर दिया, one upon x minus one d x लिख दिया। अब इसमें देखो दोनों में कुछ कॉमन कर सकते हो, माइनस वन बाई टू मैंने भाई कॉमन कर लिया दोनों में से, तो ये जो बनेगा ये प्लस हो जाएगा और ये minus, it means x minus one upon x square plus one d x, और यहाँ तो सीधा ये लॉग बन जाएगा लॉग एक्स माइनस वन। अब इसको डायरेक्टली इंटीग्रेशन आप नहीं कर सकते, इसको थोड़ा सा अलग अलग लिख लो पूरे को। एक तो x upon x square plus one लिखोगे डी एक्स, और दूसरा माइनस वन अपान इंटीग्रेशन के साथ x square plus one d x लिखोगे, और ये हो गया one by two log x minus one. अब यहाँ सब्सटीट्यूट कर लोगे, जैसे एक्स स्क्वायर प्लस वन को टी मान लो, तो यहाँ क्या आ जाएगा two x d x is equal to d t, तो it means x d x is equal to क्या हो जाएगा one by two d t, x d x is equal to one by two d t. It means इसकी जो वैल्यू अब आ जाएगी minus one by two integration of x d x मिलके वन बाई टू हो गया, तो वो टू जब आएगा तो फोर हो जाएगा, अरे वन बाई टू ये है और वन बाई टू यहाँ आएगा, और इसको आपने टी मान लिया, टी डी टी। दूसरा चीज माइनस इसका इंटीग्रेशन क्या लिखोगे, ये वन बाई टू याद है, इसको और इसको दोनों को मल्टीप्लाई कर रहा है, तो पहले तो वन बाई टू लिख दिया आपने, और इसका इंटीग्रेशन तो डायरेक्टली टेन लिख सकते हो भाई, ये फार्मूला है टेन इनवर्स एक्स, फिर आपने लिखा एक बात और, ये माइनस था तो ये माइनस माइनस मल्टीप्लाई करता क्या हो जाता, प्लस, और फिर आप जब करते तो होता प्लस वन बाई टू, इधर लिखा जो है लॉग एक्स माइनस वन। अब एग्जैक्ट जो सॉल्यूशन आता वो मैं अब लिखने जा रहा हूँ। इट मीन्स आंसर आ जाता है इसका माइनस वन बाई फोर, ये लॉग टी बनता ये पूरा, तो लॉग लिखा और टी की वैल्यू आपने क्या यहाँ मानी है, x square plus one minus के साथ, फिर plus one by two tan inverse x plus one by two log x minus one, यही पूरा आपका सॉल्यूशन हो गया। अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन 18 स्टडी करते हैं। तो मैंने आपको बताया था कि दो 18 और 19 ये भी दोनों उसी जैसे हैं लेकिन थोड़ा सा अलग है। जैसे ये देखो 18 वाला, ये इम्प्रॉपर फ्रैक्शन लिखा हुआ है। इम्प्रॉपर फ्रैक्शन मीन्स जब न्यूमरेटर की जो पावर होती है वो डिनोमिनेटर से ग्रेटर हो या उसके इक्वल हो, तो ऐसे फ्रैक्शन को इम्प्रॉपर फ्रैक्शन बोला जाता है। तो पहले इसको प्रॉपर में कन्वर्ट करो। तो प्रॉपर में कन्वर्ट करने के लिए क्या करना पड़ेगा, डिनोमिनेटर से डिवाइड करना पड़ेगा। तो आ जाओ सबसे पहले इसको आपस में मल्टीप्लाई कर लेते हैं, एक्स स्क्वायर प्लस वन और एक्स स्क्वायर प्लस टू को डिवाइड करने के लिए। तो इन दोनों को जब मल्टीप्लाई करोगे, मैं डायरेक्ट यहाँ लिख दे रहा हूँ, एक्स पावर फोर आ जाएगा, इससे करोगे टू एक्स स्क्वायर और इससे x square, it means three x square and plus two. और डिनोमिनेटर में ऐसे करोगे तो एक्स पावर फोर, इससे करोगे तो फोर एक्स स्क्वायर और इससे करोगे थ्री, तो ये हो गया seven x square plus twelve. अब हमें, मैंने क्या कहा आपको, इसको प्रॉपर फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना होगा। प्रॉपर फ्रैक्शन मीन्स न्यूमरेटर की जो पावर है वो डिनोमिनेटर से क्या होनी चाहिए, छोटी होनी चाहिए। तो आ जाओ इसके लिए डिवाइड करें, x power four plus seven x square plus twelve, और यहाँ था x power four plus three x square plus two. X power four यहाँ भी है, यहाँ भी है, कोफिशिएंट भी सेम है, बस वन टाइम ले जाना है आपको। तो x power four plus seven x square plus twelve, यहाँ माइनस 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 ये कैंसिल हो गया और ये आ गया minus four x square minus ten, ये आ गया आपका। तो यहाँ जब आप करोगे तो ये हो गया वन माइनस, दोनों में माइनस कॉमन कर लो, तो माइनस कॉमन कर लिया तो यहाँ क्या हो जाएगा plus four x square minus ten and divide by x square plus three upon x square plus four, ये आपका आ गया। अब हमें इसमें अगर यहाँ इंटीग्रेशन लगा होता है स्टूडेंट्स, इंटीग्रेशन डायरेक्ट मैंने लगा दिया, इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में आपने कन्वर्ट कर लिया, तो ये तो डी एक्स बन जाता और यहाँ ये आप डी एक्स लिखते। तो वन का इंटीग्रेशन तो आप समझते हैं, वन का इंटीग्रेशन इसका एक्स ही हो जाएगा माइनस, इसमें कुछ कॉमन कर सकते थे, टू कॉमन कर सकते थे। जब टू कॉमन कर लिया तो यहाँ बचा क्या, बच गया two x square minus five upon x square plus three and x square plus four d x. अब इसे पहले पार्शियल फ्रैक्शन के अकॉर्डिंग सेपरेट करना पड़ेगा। अब मैंने इसको ऐसे मान लिया, फर्स्ट मान लिया इसको। अब आ जाओ इसको पार्शियल फ्रैक्शन, और याद रहे मैं बार बार बोल रहा हूँ कि पार्शियल फ्रैक्शन कैसे पता लग जाता है कि अप्लाई करना है। जब डिनोमिनेटर में वन से ज़्यादा मल्टीपल फैक्टर दिखते हैं तभी पता लगता है। तो यहाँ दो फैक्टर्स थे, तो एक तो है एक्स स्क्वायर प्लस थ्री और दूसरा है आपका एक्स स्क्वायर प्लस फोर। अब ये क्वेश्चन आता है तो हंड्रेड परसेंट फाइव मार्क्स का ही आता है। यहाँ कितना है पावर इसकी टू, तो दो कांस्टेंट आएंगे, एक ए और एक बी मान लिया। एक एक्स के साथ कोफिशिएंट बनेगा और एक उससे कम पावर, मतलब एक्स की पावर ज़ीरो, मतलब एक्स लिखो ही मत। यहाँ भी दो है पावर, तो यहाँ भी दो और कांस्टेंट आएंगे, it means c x plus d, एक एक्स कोफिशिएंट एक ऐसे। अब दोनों का जब एलसीएम लोगे तो two x square minus five हो गया। अब यहाँ ए और बी की वैल्यू, सी और डी, ये चारों चीज़ों की वैल्यू निकालनी। ये हो गया ए एक्स प्लस बी, और इसको किससे मल्टीप्लाई कर दो, एक्स स्क्वायर प्लस फोर से। इसमें भी आप क्या कर लो, सी एक्स प्लस डी आपने ऐसे लिख दिया और इससे मल्टीप्लाई किया तो ये हो गया एक्स स्क्वायर प्लस थ्री। ये पूरी चीज़ बनकर तैयार हो गया। अब इसमें जैसे अभी तक हम क्या करते थे, एक्स की वैल्यू ज़ीरो रखते थे तो सी निकल आता था, डी निकल आता था। यहाँ वो मेथड अप्लाई नहीं कर पाएंगे, तो अब यहाँ हमें मल्टीप्लाई करना पड़ेगा और कॉफिशिएंट को कंपेयर करना पड़ेगा। तो ए एक्स से जब एक्स को मल्टीप्लाई करोगे तो क्या हो जाएगा, ए एक्स क्यूब, फिर ए एक्स से फोर को करो तो ये हो जाएगा फोर ए एक्स, मतलब इसके अलावा और कोई दूसरा मेथड नहीं है जो हम कर रहे हैं। फिर बी से करोगे तो ये हो जाएगा b x square plus four b, इसको कर लो तो ये हो गया c x cube plus three c x, d से जब मल्टीप्लाई करोगे तो ये आपका हो गया d, x square plus three d. फिर आपने लिखा two x square minus five, देखो ये क्यूब था और यहाँ क्यूब था, it means a plus c x cube दूसरा देखते हैं, ये है एक्स स्क्वायर और यहाँ भी है एक्स स्क्वायर, तो ये जो हो जाएगा b plus d x square and plus ये है फोर ए एक्स और ये है three c x, it means four a plus three c into x. बात आई अब डी की, तो four b plus three d. अब आप लिखोगे comparing the coefficient of x cube, x square, x and x power zero. तो ये ए प्लस सी की वैल्यू, यहाँ कोई एक्स क्यूब है नहीं है, तो a plus c is equal to क्या आ गया, जीरो आ गया। बी प्लस डी की जो वैल्यू आएगी, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट ये है और यहाँ एक्स स्क्वायर कोफिशिएंट टू है, टू आ गया। नेक्स्ट देखो, ये कह रहा है four a plus c, four a plus three c, x का यहाँ कोई कोफिशिएंट है नहीं, तो ये हो जाएगा ज़ीरो। और जब यहाँ ये कांस्टेंट टर्म देख रहे हो तो यहाँ कांस्टेंट टर्म क्या है, minus five, it means four b plus three d is equal to क्या आएगा, माइनस फाइव। अब इन सबको सॉल्व करना है, तो यहाँ से देखो ए की वैल्यू क्या लिखी जा सकती है, माइनस सी, और जब इसमें ए की वैल्यू माइनस सी रखोगे तो ये हो जाएगा minus four c plus three c equal zero. It means यहाँ से आपको सी की वैल्यू जीरो मिल गई, और सी ज़ीरो तो ए भी क्या आ जाएगा, ज़ीरो। इट मीन्स सी और ए यहाँ दोनों ज़ीरो हो गए। अब इससे आ जाओ, और इन दोनों इक्वेशनों में से क्या दिख रहा है, यहाँ we four we है, यहाँ डी थ्री डी है, तो आ जाओ इसमें हम थ्री से मल्टीप्लाई कर दें, किससे, थ्री से, तो ये बन जाएगा three b plus three d is equal to six. और ये जो कुछ इक्वेशन था ये था four b plus three d equal minus five. दोनों को अगर सब्ट्रैक्ट कर दें तो ये कैंसिल हो गया, और ये क्या आ गया, minus b is equal to eleven. It means b की वैल्यू यहाँ क्या आ गई, माइनस अलेवन आ गई। अब बी की वैल्यू माइनस अलेवन आ गई, तो जब यहाँ बी की वैल्यू अलेवन रखोगे तो यहाँ से आपका डी की वैल्यू क्या आ जाएगी, टू माइनस बी, और बी की वैल्यू माइनस अलेवन है तो डी की वैल्यू माइनस जब यहाँ रखोगे अलेवन तो प्लस अलेवन हो जाएगा, यानी डी की वैल्यू जो आ जाएगी थर्टीन आ जाएगी। क्लियर? ये मैंने सारी चीज़ें निकाल ली, बी की वैल्यू माइनस अलेवन, डी की वैल्यू थर्टीन, सी ए की ज़ीरो। अब ये जो था अब क्या बन जाएगा, देखो भाई आप ये सॉल्व करोगे फिर यहाँ लिखोगे, मैं डायरेक्टली यहाँ से लिख रहा हूँ। ये तो x था ही सॉल्यूशन इसका, x माइनस टू, और ये पूरा इंटीग्रेशन इस दो पार्ट में चेंज हो जाएगा। A की वैल्यू तो ज़ीरो आई है तो पूरा ज़ीरो हो जाएगा। B की वैल्यू आपने फाइंड आउट कर ली है, कितनी आई थी, माइनस अलेवन। तो यहाँ जब लिखोगे इसमें माइनस अलेवन मैंने बाहर कर दिया, तो one upon x square plus three, तो थ्री को मैंने ऐसे लिख दिया रूट थ्री का स्क्वायर, क्या लिख सकते हो आप। फिर आ जाओ दूसरा, प्लस सी की वैल्यू कितनी आई है, वो भी ज़ीरो है, और डी की वैल्यू है थर्टीन, थर्टीन को बाहर लिखा, वन अपान लिखोगे एक्स स्क्वायर, फोर की वैल्यू क्या थी, टू का स्क्वायर मैंने करके लिख दिया, फोर की वैल्यू मीन्स फोर को मैंने टू के स्क्वायर में कन्वर्ट कर दिया। अब ये टेन इनवर्स में कन्वर्ट हो रहा है तो सीधा आंसर आएगा x minus two minus eleven, और इसको जब कन्वर्ट करोगे तो one by a, a means क्या है, root three, and tan inverse x by a means x by root three, ये आ गया, and plus thirteen into one by a means one by two tan inverse x by two, ये पूरा सॉल्यूशन आ गया। थोड़ा सा और इसको सिंप्लीफाई भी किया जा सकता है, जैसे इस माइनस टू से मल्टीप्लाई करते तो एक्स माइनस माइनस प्लस हो जाता, अलेवन टू या twenty two by root three tan inverse x upon root three, और ये जब टू इससे मल्टीप्लाई करते तो टू टू कैंसिल हो जाता, क्या आता, और माइनस प्लस माइनस आ जाता, thirteen tan inverse x by two, ये आपका पूरा आंसर हो जाता। तो ऐसे ही आप जो नेक्स्ट क्वेश्चन था जिसकी मैंने बात की थी नाइनटीन, उसको भी मैं लिख दे रहा हूँ। अब इसको आप खुद सॉल्व करेंगे। टू एक्स अपान, थोड़ा सा मैं हिंट आपको बता दे रहा हूँ, एक्स स्क्वायर प्लस थ्री ये था, तो पहले इसको इसमें आप partialfraction लगाते, एक्स स्क्वायर प्लस वन लिखते, फिर यहाँ भी लिखते एक्स स्क्वायर प्लस थ्री लिखते, यहाँ दो डिग्री थी इसकी तो दो कांस्टेंट लिखते, यहाँ भी दो डिग्री थी तो दो कांस्टेंट लिखते आप, सी एक्स प्लस डी। अभी जैसे मैंने इस क्वेश्चन को सॉल्व किया, क्लियर, देखिए यहाँ पूरा यही, यही पूरी चीज़ रूल फॉलो करते, फिर सेपरेट हो जाता, ए बी सी डी की वैल्यू आ जाती और सॉल्व कर लेते। 18 और क्वेश्चन नंबर 19 बिल्कुल एक जैसा है। तो आपका 3 टाइप के इस Exercise7.5 से कंप्लीट हुए। अब फोर्थ टाइप के क्वेश्चन हम नेक्स्ट वीडियो में स्टडी करेंगे।